नमस्कार आप सभी को, और आज मैं आपको इस वीडियो की टॉपिक पर बताऊंगी कि ये जो SSC GD 2015 वाले के जो भाई है वो सब भाई इस यूट्यूब चैनल पर कमेंट करके बोल रही है भाई आप बड़े चालाक हो, ये बोल रही है। तो इसका मतलब उन्होंने बोलने की कोशिश कर रही है कि आप तो पहले तो 2015 के लिए वीडियो बनाते हो और उनके लिए बहुत बहुत आपको धन्यवाद। तो अभी आप 2015 को छोड़ के 2018 की तरफ वीडियो बना के बोल रही हो, ये भी बात उन्होंने जो कही है एकदम सच है। तो गाइस देखो, ये चैनल किसी एक पार्टिकुलर पे नहीं है, है ना, ये चैनल सबके लिए है। और यहाँ पे बहुत कुछ उठाने की प्रयास ज़रूर होंगे और ये भी आपके सामने, ठीक है। सो, सबसे पहले जो बात मैं करना चाहती हूँ वो भाई SSC GD 2015 वाले की बात। गाइस 2015 वाले के देखो बहुत तो कैंडिडेट है, ठीक है। तो इन सारे बहुत जितने सारे कैंडिडेट है, ये सब कैंडिडेट बार बार हमें बोलते हैं कि भाई क्या 2015 क्या क्यों आखिर सरकार क्यों नहीं कुछ रिस्पांस दे रही है या कुछ नहीं रिजल्ट रिलीज़ कर रही है, आखिर क्या 2015 ऐसे ही एकदम डाउन हो जाएगा धीरे धीरे? अगर ये हुआ तो इसके लिए ज़िम्मेदार आप लोग हो, आप हो, ठीक है। क्योंकि आपको मैं कंपेयर करके बता दूंगी कि 2015 और 2018 इन दोनों का कंपेयर में क्या होंगे और क्या रिजल्ट आएंगे। सबसे पहले 2015 के लिए मैं क्लियर करके बता देता हूँ। 2015 आप मानो ये 2015 है और ये 2018 है, ठीक है। तो 2015 के लोग पहले तो कोर्ट केस किया था। कोर्ट केस करने के बाद इन सारे लोगों को इलाहाबाद हाई कोर्ट से रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया, यानी उनके पक्ष में जजमेंट ने जज दे दिया और बताया गया कि 7052 पोस्ट पर सरकार को जल्द से जल्द ज्वाइनिंग लेटर देना होगा। ये है 2015 वाले के बाद। और इसी 2015 की सेम जो भी पक्ष है, सेम जो भी बात है, इसको सुनने के बाद 2018 वाले कैंडिडेट ने क्या किया, इनको पोस्ट भी कर दिया, यानी इनके जो प्रोसेस है ये प्रोसेस अप्लाई कर दिया, ठीक है। तो ये प्रोसेस अप्लाई करने के बाद गाइज आप मानोगे नहीं, SSC GD 2018 वाले कैंडिडेट भी कोर्ट में केस कर दिया। और कोर्ट की केस करने के बाद जब एक साल के बाद जब जज ने, हाई कोर्ट की जज ने, ठीक है, हाई कोर्ट की जज ने जो भी जजमेंट बताया गया, तो वहाँ पे क्या किया कि ये जो SSC GD 2018 की जब से, यानी अब मानोगे नहीं गाइज, जब से इनके नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है, कितने वैकेंसी थी, कितने वैकेंसी स्टार्ट हुआ है, कितने वैकेंसी पर सरकार ज्वाइनिंग दिया है, और भी बहुत कुछ, ये सब डिटेल ssc से कोर्ट के तरफ जाएंगे, एकदम सब कुछ डिटेल, और ये ssc को देना पड़ेगा, है ना। और इसी बात को कोर्ट ने बताया, यानी हाई कोर्ट की जो भी जज है कि आप फोर वीक के अंदर, बस फोर वीक के अंदर आप जितने डॉक्यूमेंट्स है, जितने, यानी आप सोचो जितने फाइल है, वो सब फाइल एकदम अच्छे तरह से सर्च करके वहाँ से आप प्लीज़ ये अच्छे तरह से देखो और यहाँ पे आप इसको रिपोर्ट जल्द से जल्द कोर्ट में पेश करो, कितने लोग ज्वाइन हुआ, कितने लोग ज्वाइन नहीं हुआ, क्योंकि आप जानते हैं SSC GD 2018 में 54,000 कैंडिडेट को ज्वाइनिंग लेटर रिलीज़ किया था, तो वहाँ से लगभग बहुत लोग ज्वाइन भी नहीं किया क्योंकि बहुत एक लंबी प्रोसेस थी, तो उसके पहले बहुत रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया गया था, तो इजीली वो सब लोग ज़्यादातर ज़्यादा कैंडिडेट दूसरे ये माने पोस्ट पर ज्वाइन हो गई थी, क्योंकि अगर दूसरे उसको पहले नौकरी मिल गई तो वो सब लोग क्या किया वहाँ पे ज्वाइन कर लिया। ये कॉमन बात है क्योंकि कितने दिन ऐसे बैठे रह गए, है ना, तो इसीलिए उनके तो एक अलग सी बात है। लेकिन गाइज ये जो 2018 वाले कैंडिडेट जो किया, ये खुद नहीं किया, ये 2015 वाले कैंडिडेट को देखने के बाद ही ऐसा काम किया। तो बहुत सारे हमारे भाई बार-बार बोल रहे हैं कि भाई प्लीज़ 2015 वाले के कुछ तो अपडेट दीजिए। अपडेट दोस्तों ये है कि जो भी बात किया गया है, जो भी बात किया गया है SSC GD 2018 को लेकर और 2015 को लेकर, तो 2015 है पहले का, तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो भी, देखो किसी भी हाई कोर्ट, हमारे इंडिया में किसी भी हाई कोर्ट कम नहीं है, तो सबसे एकमात्र हाई कोर्ट है वो है, सॉरी एकमात्र हाई कोर्ट मैंने बताया, जो भी हमारे देश की सबसे पहला हाई कोर्ट है वो है सुप्रीम कोर्ट, क्योंकि उसके ऊपर कोई कोर्ट नहीं है। लेकिन हर स्टेट में एक एक कोर्ट है और वो हाई कोर्ट कहता है, जैसे हमारे कलकत्ता में है, दिल्ली में है, गुजरात में है, सभी स्टेट में कोर्ट है। और ये कोर्ट का जो भी फैसला है ये तो आप देख रही हो कैसे चल रही है, है ना। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो भी ऑर्डर दिया था 7052 पोस्ट भरने के लिए SSC को नोटिफिकेशन जारी। तो आप सब लोग SSC के ऑफिस पर जाओ, वो जो प्रूफ है आपके 2015 वाले कैंडिडेट जब कोर्ट केस किया था उनके साथ बातचीत करो कि आखिर किस कितने लोग इस कोर्ट केस में शामिल हुआ था। तो जो 7000 को अब तो एकदम क्लियर कर दिया कि 7000 लोगों को ज्वाइनिंग लेटर देना होगा। तो कितने ऐसे लोग हैं वो पहले तक बार आप देखो कि कितने लोग आपके लिए है जो लड़ रही है और जो लोग पहले से लड़ते रहे हैं, तो उनके साथ अब अगर वो भाई इस वीडियो को देख रहे हो प्लीज़ एक बार कमेंट ज़रूर करना, ठीक है। क्योंकि 2015 वाले जितने सारे मेडिकल फिट रिमेनिंग कैंडिडेट हैं, जितने सारे मेडिकल फिट रिमेनिंग कैंडिडेट हैं 2015 वाले के, तो उतना तो आई होप नहीं देंगे ज्वाइनिंग, क्योंकि कोर्ट ने एकदम लिख कर बताया कि 7052 पोस्ट पर ज्वाइनिंग देना होगा। तो कोर्ट की जो भी राय है वो उन सारे कैंडिडेट के पक्ष में हो गई है राय। और अभी तो SSC की गलती है, SSC आखिर क्यों नहीं ऐसा कर रहे हैं, तो इनके लिए भी आपको फिर से एक बार कोर्ट में कुछ तो करना पड़ेगा, क्योंकि कोर्ट के थ्रू ये सब कुछ पॉसिबल हो गया। आप SSC के ऑफिस पे जाओ और वहाँ पे बताओ ये जो न्यूज़पेपर वाले, यूट्यूब चैनल वाले और ये जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने जो भी जज जजमेंट किया था, तो उसी जजमेंट में क्या गलती हुआ है, हाँ। तो आप क्या सर कितने दिन और लगेगी इन सारे जो पद भरने के लिए? आप डायरेक्ट सीधा कोर्ट या SSC ऑफिस जाओ, नहीं तो जो भी है वहाँ पे जाओ और जाने के बाद गाइज उनके पूछो उनके कि ये जो कोर्ट के थ्रू जो 7052 पोस्ट पर ज्वाइनिंग देने के लिए SSC को बताया गया 2015 वाले कैंडिडेट के, सर वो काम कितने दिन और चलेगा? नहीं तो डायरेक्ट डायरेक्ट आप दिल्ली ऑफिस जाओ, जहाँ पे आर के पुरम न्यू दिल्ली ऐसे करके कुछ एक ऑफिस है SSC के, तो उस ऑफिस पे आप इजीली जाके भी पूछ सकते हो। नहीं तो अगर हाँ, और एक बात भाई, अगर किसी भाई के पास, किसी भी भाई के पास अगर इलाहाबाद हाई कोर्ट की पीडीएफ फाइल है जो भी 7052 पोस्ट पर जिसके लिए बताया गया SSC को कि ज्वाइनिंग लेटर देना होगा इन सारे कैंडिडेट को, तो वो भाई प्लीज़ आप कमेंट करें इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, और और बताइए कि हाँ मेरे पास पीडीएफ है तो मैं उसको पर्सनली मैसेज ज़रूर करूँगी, क्योंकि वो पीडीएफ अगर मिल जाते तो अच्छी होता। तो केस नंबर भी देखो मुझे पता नहीं, जैसे SSC GD 2018 की केस नंबर है, उनके पीडीएफ भी है, तो वो सब पीडीएफ में क्या लिखा है वो भाई एकदम थोड़े से एकदम पूरे क्लियर हो जाता, ठीक है। तो अगर गाइज आप सभी लोगों के पास अगर वो पीडीएफ है तो प्लीज़ आप इस कमेंट बॉक्स पे लिखे कि हाँ मेरे पास पीडीएफ है 2015 का, क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट की पीडीएफ, तो केस नंबर भी ज़रूर है, तभी स्टेटस मिल जाएगी। जैसे 2018 को पीडीएफ भी है, केस नंबर भी है, सब कुछ। तो गाइज़ अगर आपके पास है ये पीडीएफ फाइल तो मैं एक बात कह रही हूँ आपको कि हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे एक टेलीग्राम चैनल के लिंक दिया जाएगा। तो गाइज़ आप पहले तो उस टेलीग्राम चैनल की जो भी लिंक है उस लिंक पे क्लिक करो और डायरेक्ट देखोगे एक चैनल है, वहाँ पे भी एसपी डिज़ाइन 2020 करके एक चैनल है, सॉरी नेम है, और उन चैनल के नाम मैंने चेंज करके s4simple रख दिया है। तो आप प्लीज़ वहाँ पे ज्वाइन हो जाओ और वहाँ पे you can uploaded this PDF file. Okay guys, so please ऐसे काम ज़रूर करें और मुलाकात होगी दूसरे वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। गाइज अभी जो मैं यहाँ पे वीडियो रिकॉर्ड कर रही हूँ, हमारे गांव है यानी हमारे खेत है और पीछे जो भी पेड़ पौधे आप देख रही हो ये गांव की पेड़ पौधे हैं। तो अभी विंटर की सीज़न है तो इसलिए खेत पर आके वीडियो बना रही हूँ, क्योंकि घर में बहुत ही ठंड लगती है, इसलिए भाई इस तरफ आ गई है, ठीक है। सो जय हिंद और गुड बाय गाइज। भाई के चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ओके।